हेलो दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है हमारे चैनल पे और आज के वीडियो में हम बात करेंगे all Superman Movies की लिस्ट के ऊपर। तो अगर आप भी Superman के हार्डकोर फैन हो तो वीडियो को एक लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को हिट कर देना और अगला वीडियो आपको कौन से सुपर हीरो के ऊपर या कौन से टाइप की फिल्म्स के ऊपर चाहिए वो कमेंट में जरूर लिख देना। नेक्स्ट वीडियो में उसी के ऊपर बनाने की कोशिश करूंगा। तो जब Superman की बात आती है तो Superman and the mole man 1951 में बनी हुई फिल्म थी। हालांकि इसको इन लोगों ने थिएटर में रिलीज नहीं किया क्योंकि ये बहुत ही लो बजट फिल्म बनी थी और 1952 में इनकी एडवेंचर्स ऑफ Superman करके टीवी सीरीज शुरू होने वाली थी, तो उसके पायलट के तौर पे इस फिल्म के दो पार्ट करके दो एपिसोड दिखाए गए थे। तो टेक्निकली ये पहली फिल्म नहीं मानी जाएगी सुपर हीरो की, लेकिन अगर डीसी कॉमिक्स की कोई पहली फिल्म बोलोगे तो Superman and the mole man इस फिल्म का नाम लिया जाता है। अभी आज के टाइम पे ये फिल्म देखना शायद ही पॉसिबल हो सकता है कि ये आपको कहाँ मिलेगी देखने के लिए, क्योंकि मैं भी अभी तक ये नहीं देख पाया हूँ। और दूसरी बात, ये ब्लैक एंड वाइट फिल्म है तो शायद ही पॉसिबल है कि आप लोग ये फिल्म देखोगे। लेकिन इसके बाद की जो फिल्म है, सेकंड फिल्म जिसका नाम है Superman, फिल्म के जो पूरी जिम्मेदारी है वो आगे रिचर्ड डोनर के ऊपर। और उसके बाद इन्होंने जो Superman का कैरेक्टर जिस एक्टर ने प्ले किया क्रिस्टोफर रिव, उसको हायर किया और लिटरली उसको 11 किलो वेट बढ़ाने बोला। मतलब सिर्फ फैटनेस बढ़ाने की बात नहीं कर रहा, तो बॉडी उतनी उसको डेवलप करने के लिए बोला गया और तब जाके इस फिल्म का शूट हुआ था। और उस वक्त ये 55 मिलियन डॉलर्स में बनी थी और उस वक्त की ये मोस्ट एक्सपेंसिव फिल्म थी। यानी उस वक्त 55 मिलियन डॉलर्स का बिजनेस अगर किसी फिल्म ने कर लिया ना तो वो एक ब्लॉकबस्टर फिल्म मानी जाती थी और उतने बड़े बजट पे ये लोग एक फिल्म बना रहे। और फिर नतीजा भी इतना बेहतरीन आया कि इस फिल्म ने 300 मिलियन डॉलर्स का बिजनेस उस वक्त किया था और ये one of the best blockbuster film रही थी। और मैं सच बता रहा हूँ, मैंने कुछ 10 साल पहले ये फिल्म देखी थी। आप अभी के वीएफएक्स के साथ वो फिल्म के वीएफएक्स कंपेयर करोगे तो आपको थोड़ी तकलीफ ज़रूर होगी, लेकिन अगर आप ओवरऑल कहानी वाइज या एक्शन वाइज आप फिल्म देखोगे तो फिल्म आपको देखने में वाकई में मज़ा आएगा। इसके बाद थर्ड नंबर पर फिल्म आती है Superman 2। अभी Superman 2 जो है इसके दो कट है। देखिए, रिचर्ड डोनर जिसने फर्स्ट Superman की फिल्म बनाई थी उसी के पास ये फिल्म का भी डायरेक्शन चला गया था और ऑलमोस्ट ये फिल्म उसने डायरेक्ट कर ली थी। उसके बाद प्रोड्यूसर के साथ इसका वाद विवाद हो गया और इसने फिल्म आधे में ही छोड़ दी। और उसके बाद रिचर्ड लेस्टर नाम का जो डायरेक्टर था उसके पास ये फिल्म चली गई और उसने ये फिल्म डायरेक्ट की और इस फिल्म के भी रिव्यूज अच्छे थे। ये फिल्म भी बॉक्स ऑफिस पे चली, लेकिन जहां पे वो 55 मिलियन डॉलर्स पे बन के 300 मिलियन डॉलर का बिजनेस किया था, वहीं पे इस फिल्म ने 54 मिलियन में बनी थी, सिर्फ 1 मिलियन कम लगा था बनाने में, लेकिन इस फिल्म का बिजनेस सिर्फ 190 मिलियन डॉलर्स था। तो हॉलीवुड की फिल्में ऐसी हुआ करती थी ना एक टाइम पे कि वहाँ पे एक्टर्स मायने नहीं रखते थे, डायरेक्टर्स बहुत ज़्यादा मायने रखते थे। तो डायरेक्टर चेंज होने का ये झटका इस फिल्म को सहना पड़ा। हालांकि नुकसान नहीं हुआ, लेकिन उतना ज़्यादा प्रॉफिट नहीं हो पाया जितना फर्स्ट फिल्म का था और रिव्यूज़ भी उतने अच्छे नहीं थे। तो उसके कुछ साल बाद यानी 2006 में वापस रिचर्ड डोनर और जो प्रोड्यूसर था इन दोनों के बीच में की जो अनबन थी वो खत्म हो गई और फिर पब्लिक ने बहुत ज़्यादा डिमांड की कि हमको रिचर्ड डोनर कौन सी फिल्म बनाने वाले थे वो कट देखने का है। तो फिर रिचर्ड डोनर ने अपने हिसाब से फिल्म कट की, थोड़ा चीज़ें जो है वो चेंजेस किए, एडिट की और फिल्म रिलीज की। तो उस फिल्म को भी पब्लिक ने बहुत ज़्यादा प्यार दिया। तो ये आप पे डिसाइड करता है कि आप नॉर्मल Superman 2 देखना चाहते हो या द रिचर्ड डोनर कट, दोनों भी अपनी जगह पे अच्छी फिल्में थी। इसके बाद फिल्म आई थी Superman 3। तो ये अब तक की बहुत ज़्यादा बुराई की गई फिल्म थी। मतलब Superman की जितनी भी फिल्में आई थी उनकी क्रिटिकली तो एक्लेम मिला था, कमर्शियली भी सक्सेसफुल हुई थी, लेकिन ये फिल्म को क्रिटिक्स ने और पब्लिक ने क्लियर कट नकार दिया था। उन लोग को ये फिल्म बिल्कुल भी पसंद नहीं आई थी। हालांकि ये फिल्म बनी भी बहुत कम बजट में थी, 39 मिलियन डॉलर्स में बनी थी और जिसने सेकेंड फिल्म डायरेक्ट की थी वही डायरेक्टर ने इस फिल्म को कंटिन्यू किया था, लेकिन ये बॉक्स ऑफिस पे सिर्फ 80 मिलियन डॉलर्स का बिजनेस कर ली। तो इस वजह से वहाँ पे Superman की जो फ्रेंचाइज है वो थोड़ी खतरे में नजर आई। और उसके बाद जो फिल्म बनाई जिसका नाम है Superman 4 the quest of peace, उसका लिटरली इन्होंने 1/3 बजट, जो फर्स्ट फिल्म का बजट था उससे 1/3 बजट यानी सिर्फ 17 मिलियन डॉलर्स में ये फिल्म बनाई। और इस फिल्म को तो पब्लिक्स और क्रिटिक्स ने लिटरली ये बोला कि ये one of the worst film है, मतलब one of the worst super hero film नहीं, one of the worst ever made film, यानी पूरी दुनिया में इससे खराब फिल्म नहीं बनी है। ऐसी जो कैटेगरी होती है उस कैटेगरी में इस फिल्म का नाम लिखा गया और इसने मुश्किल से 36 मिलियन डॉलर्स का बिजनेस किया, यानी वो एक तरह से देखी गई तो फ्लॉप ही साबित हो गई। इसके बाद बहुत सारी चर्चाएं हो रही थी कि क्या Superman की फिल्म को वापस लाना चाहिए या नहीं लाना चाहिए। तो फाइनली प्रोड्यूसर्स ने डिसाइड किया कि चलो भाई हम बनाते हैं एक फिल्म जिसका नाम दिया Superman रिटर्न्स। अभी इसमें जो क्लार्क केंट यानी हमारा Superman था उसका रोल करने वाला एक्टर चेंज हो गया और इन्होंने क्या सोचा कि जहां पे Superman 2 खत्म हुई थी वहीं से कहानी कंटिन्यू हो जाएगी। Superman 3 और Superman 4 the quest for peace जो फिल्म थी उस फिल्म को इग्नोर करके डायरेक्ट Superman 2 से कंटिन्यूटी बना के इन्होंने Superman रिटर्न्स बना लिए। अभी Superman रिटर्न्स बनाते वक्त इन्होंने ब्रायन सिंगर को हायर किया था। ब्रायन सिंगर वो डायरेक्टर है जिसने एक्समैन सीरीज की ओरिजिनल 3 फिल्में बनाई, यानी एक्समैन एक्स टू और एक्समैन द लास्ट स्टैंड, ये जो 3 फिल्में थी ये इसने बनाई थी। तो उनको उम्मीद थी कि भाई इतना एक्सपीरियंस डायरेक्टर को हम ले रहे हैं तो फिल्म अच्छी बनेगी, और वाकई में Superman रिटर्न्स फिल्म बहुत अच्छी बनी। लेकिन जो पिछली 2 फिल्मों में Superman की फिल्मों को एक ड्रॉबैक देखने को मिला था वो ही इस फिल्म में भी नजर आया कि 223 मिलियन डॉलर का एक तो फिल्म बनी है और ये बॉक्स ऑफिस पे सिर्फ 391 मिलियन डॉलर्स का जब बिजनेस की तो प्रोड्यूसर्स ने सोचा कि हम इस सीरीज को अभी आगे कंटिन्यू करना पॉसिबल नहीं होगा और उन्होंने इसके जो सीक्वल प्लान किए थे वो सीक्वल आगे काम नहीं किए। उसके बाद जैक स्नाइडर एक प्रपोजल लेके गया डीसी के पास कि भाई हमको एक नया ऐसा यूनिवर्स क्रिएट करना पड़ेगा तभी हमारी डीसी की फिल्में हैं वो चल पाएंगी, क्योंकि मार्वल्स ऑलरेडी एक अपना सिनेमैटिक यूनिवर्स तब तक खड़ा कर चुका था। तो 2013 के पहले Man of steel की स्क्रिप्ट लेके जैक स्नाइडर जब प्रोडक्शन हाउस के पास गया तो उन्होंने बोला कि चलिए बनाते हैं, और जब जैक स्नाइडर ने Man of steel बनाई तो इस फिल्म का भी बनाते वक्त अच्छा खासा बजट लगा था, दो सौ अट्ठावन मिलियन का बजट लगा था, लेकिन इस फिल्म ने बिजनेस भी अच्छा किया। 668 मिलियन का वर्ल्ड वाइड बिजनेस करने की वजह से ये फिल्म जो है वो प्रोड्यूसर्स को अच्छा खासा पैसा कमा के दी। उसके बाद 8 नंबर पे आती है Batman versus Superman Dawn of Justice. तो भाई बैटमैन वर्सेस Superman की बात करें तो भाई इसका थिएट्रिकल वर्जन अगर आप देखोगे ना तो सर को दर्द हो जाएगा, आप सर पकड़ के बैठ जाओगे। ढाई घंटे की फिल्म है, लेकिन ढाई घंटे की फिल्म में जो चल रहा था ना वो इतना बड़ा खतरनाक वाला चूतियापा चल रहा था कि मतलब देखते वक्त मेरा दिमाग खराब हो गया था। मतलब फिल्म देख के जब मैं और मेरी फैमिली थिएटर से बाहर निकले तो बोले यार ये क्या देख के आ गए। लेकिन उसके कुछ साल बाद जैक स्नाइडर ने अपना डायरेक्टर्स कट लॉन्च किया जिसको बोलते हैं Batman versus Superman Dawn of Justice ultimate edition. तो ये अल्टीमेट एडिशन अगर आप देखोगे ना तो जहां पे बैटमैन वर्सेस Superman का थिएट्रिकल इतना खराब था, वहीं पे अल्टीमेट एडिशन ने सारी ऑडियंस का, मतलब पर्सनली मेरा तो मैं बोलूंगा दिल जीत लिया था। वो आधे घंटे में उसने इतनी सारी चीज़ें ऐड की कि उस वजह से कहानी को अच्छा मीनिंग आया, और कहानी को अच्छा मीनिंग आने की वजह से जब एक्शन आती है फिल्म में तो देखने में मज़ा आ जाता है। इसके बाद नाइन्थ नंबर पे फिल्म आती है जस्टिस लीग। तो भाई साहब अगर आप डीसी एक्सटेंडेड यूनिवर्स को स्टार्टिंग से फॉलो करते आ रहे हो तो आपको इतना तो पता होगा कि जस्टिस लीग खतरनाक लेवल की डिजास्टर साबित हुई। और उस वक्त इस फिल्म के जो डायरेक्टर थे जैक स्नाइडर, उनकी बेटी की आत्महत्या की वजह से, मौत होने की वजह से वो इस फिल्म को छोड़ चुके थे। और इस फिल्म को कंप्लीट किया एवेंजर्स एज ऑफ अल्ट्रॉन के डायरेक्टर जॉस वेडन ने। तो उनको लगा था कि अच्छी फिल्म बनेगी, लेकिन फिल्म उतनी पब्लिक को पसंद नहीं आई। और उसके 3-4 साल बाद लॉकडाउन के टाइम पे 2021 में जैक स्नाइडर ने इसका 4 घंटे का कट रिलीज किया। यानी ओरिजिनल जस्टिस लीग सिर्फ 2 घंटे की थी जो पब्लिक को बिल्कुल पसंद नहीं आई, लेकिन जब जैक स्नाइडर का 4 घंटे का आया तो पब्लिक ने उस फिल्म को सर पे उठा लिया और वो फिल्म पब्लिक को बहुत पसंद है। और मेरे को पर्सनली डीसी एक्सटेंडेड यूनिवर्स की मेरी फेवरेट फिल्म पूछोगे तो नंबर 1 पे मैं दूंगा जैक स्नाइडर जस्टिस लीग। तो आप ओरिजिनल जस्टिस लीग को अवॉइड करके डायरेक्ट जैक स्नाइडर कट देख सकते हो। लेकिन फिर उसके बाद जब जस्टिस लीग ओरिजिनल थिएटर में अनसक्सेसफुल रही तो बहुत सारी ऐसी अंदर की खबरें सुनाई देने लगी थी कि हेनरी केविल जो है, जिसने Superman का रोल प्ले किया हुआ है, उसके साथ वार्नर ब्रदर्स के झगड़े हो गए और इस वजह से उसने सीरीज को छोड़ दिया है और उस वजह से कोई Superman की फिल्म आ नहीं रही है। उसके दरमियान एक फिल्म आई थी 10वें नंबर पे जिसका मैं नाम लूंगा शज़ैम। अब ये फिल्म पूरी शज़ैम के ऊपर है, लेकिन इसमें एक उसका कैमियो था, बट उस कैमियो में भी सिर्फ उसकी बॉडी दिखाई गई थी, उसका फेस नहीं दिखाया गया था। तो मतलब लोगों को समझ नहीं आ रहा था कि क्या हेनरी केविल वापस एज अ Superman हमको देखने को मिलेगा या नहीं मिलेगा, कुछ समझ नहीं आ रहा था। और फिर जब 11वें नंबर की फिल्म ब्लैक एडम थिएटर में आई, एंड में वो जो Superman का कैमियो था, भाई साहब वो कैमियो देख के पब्लिक, मतलब मेरे को ये सुना ही नहीं दिया कि वो Superman आके ब्लैक एडम को बोलता क्या है। मेरे को पब्लिक का शोर जो सुनाई दिया ना, बस उससे समझ में आता है कि हेनरी केविल को Superman के रूप में देखने के लिए पब्लिक कितनी पागल है। अभी देखो दोस्तों, ये बात है अक्टूबर की जब ब्लैक एडम रिलीज हुई और हम लोग खुशी के मारे पागल हो जा रहे थे, लेकिन DC Films के प्रोड्यूसर यानी वार्नर ब्रदर्स को हमारी खुशी देखी नहीं गई। और जहां पे हम उम्मीद लगा के बैठे थे कि मैन ऑफ स्टील का सीक्वल आएगा, वहीं पे दिसंबर महीने में मैंने एक वीडियो भी बनाया, उसका लिंक मैं आपको दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में और ऊपर आई बटन में भी। एक ऐसी घोषणा की कि वो देखने के बाद दिमाग खराब हो गया। हेनरी कैविल को जेम्स गन और उसका और एक प्रोड्यूसर है वार्नर ब्रदर्स का, उसने बुलाया और बोला कि भाई साहब हम तुम्हारे साथ मैन ऑफ स्टील की अगली फिल्म नहीं बनाना चाहते, हम Superman को किसी और तरीके से रिप्रेजेंट करना चाहते हैं। और भाई वो कब करेंगे, करेंगे भी, इसका कोई गारंटी नहीं है। लेकिन अगर आप Superman के हार्डकोर फैन हो तो यहाँ पे अभी आपको Superman की कोई फिल्म तो मैं रिकमेंड नहीं कर सकता देखने के लिए, लेकिन वहीं पे द सी डब्ल्यू नाम का चैनल पे Superman एंड लुइस करके एक सीरीज ऑलरेडी रन कर रही है, उसका सीजन वन और सीजन टू आ चुके हैं, सीजन थ्री उसका 2023 में आने वाला है। तो आप मैन ऑफ स्टील ना देखने मिलने का जो दुख है उस दुख को इस खुशी में बांट सकते हो और आप एक अलग लेवल का मज़ा इस सीरीज से ले सकते हो, क्योंकि इस सीरीज को भी पब्लिक ने बहुत सराहा और क्रिटिक्स को भी ये सीरीज बहुत ज़्यादा पसंद आई थी। पर ये सुपरमैन एंड लुइस का जो Superman है उसका डीसी एक्सटेंडेड यूनिवर्स से कोई कनेक्शन नहीं है। इसका शायद एरोवर्स से वो लोग कुछ कनेक्शन जोड़ सकते हैं, अभी तक तो कुछ जोड़ा नहीं है। फर्स्ट सीजन के टाइम पे ऐसा बोला जा रहा था कि एरोवर्स में इसको जोड़ा जाएगा, अभी एरोवर्स क्या है वो भी आपको नहीं पता है, तो उसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में और ऊपर आई बटन में उसका लिंक दे दूंगा, ताकि कौन सी आपको डीसी की सीरीज अभी तक रिलीज हुई है और कौन से सीक्वेंस में देखनी है वो भी आपको पता चल जाएगा। बाकी जितने भी दुनिया के सुपर हीरो है उसमें से आपका Superman कितने नंबर पर फेवरेट है कमेंट करके जरूर बताइएगा। बाकी वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर फर्स्ट टाइम चैनल को सब्सक्राइब करना। अब मिलते हैं और एक ऐसी वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।